Good morning everyone, welcome to education policy. तो कैसे हो आप सब? आज की इस वीडियो में हम कवर अप करेंगे 8 जनवरी 2022 से जुड़े टॉप 9 Current Affairs. तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों, बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कि अभी हाल ही में भारत का मानक ब्यूरो का पचहत्तरवां दिवस कब मनाया गया है? तो अभी हाल ही में भारत का मानक ब्यूरो का पचहत्तरवां दिवस जो है छः जनवरी को मनाया गया है। इससे पहले एक जनवरी को वैश्विक परिवार दिवस मनाया गया था, चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया था, पाँच जनवरी को विश्व पंक्षी दिवस मनाया गया था। ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स अभी रहे हैं जनवरी के, जो कि आप याद रखोगे। ठीक है, बात करें अगर हम मानक ब्यूरो के बारे में तो इसकी जो स्थापना जो है वो 1986 में करी गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो दिल्ली में सिचुएटेड है। अभी करंट में इसके डायरेक्टर जो हैं वो प्रमोद कुमार तिवारी हैं। तो इस तरीके से आप मानक ब्यूरो के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अभी हाल ही में भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो अभी हाल ही में भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन जो है वो हैदराबाद में किया गया है। हैदराबाद जो कि तेलंगाना की कैपिटल है, वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है के चंद्रशेखर राव और वहाँ के जो गवर्नर यानी कि जो राज्यपाल हैं उनका नाम है तमिलिसाई सौंदरराजन। तो इस तरीके से आप हैदराबाद के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन याद रखोगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में उपयोगकर्ता ट्रैकिंग पर किस देश ने गूगल और फेसबुक पर 210 मिलियन यूरो का जुर्माना लगाया है? तो अभी हाल ही में उपयोगकर्ता ट्रैकिंग पर जो है फ्रांस देश ने गूगल और फेसबुक, देखिए गूगल और फेसबुक पर 210 मिलियन यूरो का जुर्माना लगाया है। तो इस तरीके से आप फ्रांस के बारे में सब याद रखेंगे। और कुछ दिनों पहले हमने डिस्कस किया था कि अभी हाल ही में जो फ्रांस देश है उसने कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट आई एच यू की खोज की है। इसके साथ ही हमने जाना था कि अभी हाल ही में जो फ्रांस देश है उसने पहली बार, पहली बार यूरोपीय संघ परिषद की अध्यक्षता संभाली है। ठीक है, तो फ्रांस के बारे में आप याद रखोगे। फ्रांस की जो कैपिटल है वो है पेरिस। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अभी हाल ही में किस देश ने एक हाइपरसोनिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नॉर्थ कोरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में शीर्ष दस वैश्विक सूची में शामिल होने वाला भारत का एकमात्र हवाई अड्डा कौन सा बन गया है? तो अभी हाल ही में शीर्ष दस वैश्विक सूची में शामिल होने वाला भारत का एकमात्र हवाई अड्डा जो है चेन्नई हवाई अड्डा बन गया है। चेन्नई हवाई अड्डा जो है वो भारत में सबसे तेज़ और बिल्कुल अपने टाइम पर फ्लाइट को शुरू करता है और बिल्कुल टाइम से वहाँ पर पहुँचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में ममता बियॉन्ड 2021 नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो अभी हाल ही में ममता बियॉन्ड 2021 नामक पुस्तक जो है वो जयंत घोष जी द्वारा लिखी गई है। अब ये जो बुक है ममता बियॉन्ड, इससे आप खुद ही समझ सकते हैं ये जो बुक जो है ये ममता बनर्जी के ऊपर बेस्ड है और उनकी बायोग्राफी है, ये हम कह सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में दो दिवसीय एशियाई परामर्श बैठक कहाँ शुरू की गई है? तो अभी हाल ही में दो दिवसीय एशियाई परामर्श जो बैठक है वो नई दिल्ली में शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में भारत और किस देश ने त्रिकोणमाली तेल टैंक के पुनर्विकास के लिए समझौता किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रीलंका। अगला क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में किस राज्य के सीएम ने स्टूडेंट स्टार्टअप के इनोवेशन पॉलिसी 2.0 को लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में जो गुजरात राज्य है वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर जो हैं भूपेंद्र भाई पटेल, उनके द्वारा जो है ये स्टार्टअप शुरू किया गया है। ठीक है, अब ये स्टार्टअप है क्या? तो student startup and innovation policy 2.0 है। बात करेंगे हम गुजरात राज्य के बारे में, तो वहाँ की जो कैपिटल है वो है गांधीनगर और वहाँ के जो राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत हैं। मुख्यमंत्री अभी मैंने आप लोगों को बताया वो है भूपेंद्र भाई पटेल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने कवर अप करा है top nine current affairs, daily current affairs. Next video में हम और भी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। और अगर आपको आज का ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।